हे दोस्तों, आज के प्लान की बात करें 22 बाई बयालीस, twenty two by forty two में पूरा प्लान बनाया गया है। असल में क्लाइंट के पास पीछे भी कुछ स्पेस, हालांकि ये स्पेस जो है गवर्नमेंट का है, सरकारी ज़मीन है, लेकिन वो टेम्परेरी यूज के लिए उसको यूज कर सकते हैं। तो फ्रंट और बैक में ओपन स्पेस मान सकते हैं, दाएं और बाएं में क्लोज एरिया है। इस मकान में आपको टोटल 3 बेडरूम मिलता है। एक से आपका अटैच वॉशरूम है, एक कॉमन वॉशरूम, किचन, पूजा रूम, बरामदा, एक गाड़ी पार्किंग के लिए स्पेस। बहुत अच्छे तरीके से एक शहर के हिसाब से प्लान को बनाया गया दोस्तों। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सारी डिटेल आपको बताते हैं। बेशक आपको प्लान पसंद आएगा। प्लान की बात करें तो मकान की ऊंचाई यहाँ पे 3 फीट रखा गया है। इस तरीके से आप देख लीजिए, 3 फीट आपके मकान की ऊंचाई यहाँ पे रखी गई है दोस्तों, ठीक है। और नंबर ऑफ कॉलम की बात करें तो पीछे 3, 3 6, 3 9, 9 2 11, 11 3 14 नंबर ऑफ कॉलम्स इसमें आपके टोटल हो जाएंगे। सामने मतलब फ्रंट एंड बैक में आपकी दीवार जो है 10 इंची है, अंदर की दीवार और दाएं और बाएं की दीवार आपको 5 इंची मिलेगी दोस्तों। चलिए अब अंदर एंट्री करेंगे। यहाँ से आप एंट्री करेंगे, आपकी रैंप हो जाएगी गाड़ी पार्किंग के लिए, पार्किंग का स्पेस हो जाएगा। और यहीं पे दिया है सीढ़ी। सीढ़ी समझ लीजिए ऊंचाई आपकी 7 इंची है, थ्रेड 10 इंची है, चौड़ाई 3 फीट है, बीच में 6 इंची का गैप है रेलिंग लगाने के लिए। इसके नीचे भी आप चाहें तो एक छोटा सा टॉयलेट बाथरूम बना सकते हैं, लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, वास्तु के हिसाब से सीढ़ी के नीचे टॉयलेट बाथरूम नहीं बना सकते, नहीं बनाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे आपको एक, अगर आप गेस्ट के लिए बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, थोड़ा सा चीज़ें कंप्रोमाइज़ करनी पड़ेंगी। प्लॉट छोटा है, शहर का प्लान है, तो कुछ चीज़ें कंप्रोमाइज़ आपको करनी पड़ेंगी दोस्तों, ठीक है। ये आपके पास ऑप्शन है। फिलहाल मैंने यहाँ पे टॉयलेट बाथरूम नहीं बनाया है, आप चाहें तो बना सकते हैं दोस्तों, ठीक है। सीढ़ी बाहर से रखने से फ़ायदा है कि कोई भी गेस्ट वगैरह बाहर से भी बाहर जा सकता है, या फिर रेंट पे भी देना है तो आप किराए पे इसको दे सकते हैं दोस्तों। आगे आप एंट्री करेंगे तो ये आपका रहेगा गेस्ट रूम। ये आपका गेस्ट रूम का दरवाज़ा एक बाहर से, एक अंदर से भी यहाँ पे दरवाज़ा दिया गया ताकि कोई भी गेस्ट वगैरह को चाय नाश्ता देना है तो आप अंदर से अंदर उनको सर्व कर सकें। आगे एंट्री करेंगे तो यहाँ से आप एंट्री करते हैं, ये रहेगा आपका किचन एरिया। ये पूरा किचन है। किचन यहाँ पे देने से फ़ायदा है, एक तो वेंटिलेशन हो जाएगा सामने से किचन का, प्लस जो भी किचन से आप डायरेक्ट देख सकते हैं सामने से आप कौन आ जा रहा है आपके रूम में, ठीक है। इसके बाद ये रहेगा आपका एक कॉमन वॉशरूम, ठीक है। आगे यहाँ पे देखेंगे तो आंगन एरिया, और यहीं पे दिया एक पूजा रूम। ये आपका पूजा रूम का स्पेस है। इस तरीके से छोटा सा ही पूजा स्पेस है, आप चाहे तो अलमीरा जैसा भी बना सकते हैं, आपकी चॉइस है। पीछे की तरफ आप चलते हैं तो 2 बेडरूम, एक बेडरूम ये, एक बेडरूम ये, इन दोनों का वेंटिलेशन पीछे साइड से हो जाएगा। एक आपका अटैच वॉशरूम भी दिया है। पीछे साइड निकलने के लिए एक दरवाज़ा भी यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, ठीक। तो ये इस तरीके से पूरा प्लान आपको मिलता है। तो चलिए अब डायमेंशन की तरफ और आपको साइजेस वगैरह क्लियर करके बताते हैं किस साइज में क्या चीज़ कैसे रखा गया है। तो आप देख सकते हैं लंबाई 42 फीट है और फ्रंट की अगर बात करें तो 22 फीट है। 22 बाई 42 फीट में पूरा प्लान आपको यहाँ पे मिलता है, जिसमें आपका 10 फीट 5 इंची इंटू 14 फीट में आपका ये कार पार्किंग के लिए स्पेस दिया गया है दोस्तों। अगर गेस्ट रूम की यहाँ पे बात करें, देख सकते हैं 10 फीट 4 इंची इंटू 12 फीट में आपका गेस्ट रूम यहाँ पे दिया गया है। और सीढ़ी की बात करें तो साढ़े छः फीट बाई साढ़े दस फीट में आपका ये सीढ़ी का एरिया दिया गया है दोस्तों, ठीक है। तीन बाई चार में आपका ये पूजा का स्पेस दिया गया, अलमीरा जैसा पूजा आप बना सकते हैं, ठीक है। और ये चार फीट का आपका पैसेज यहाँ पे दिया गया है। किचन की अगर बात करें, पाँच फीट ग्यारह इंच इंटू पाँच फीट ग्यारह इंच इंटू आठ फीट में आपका किचन है और पाँच फीट ग्यारह इंच इंटू पाँच फीट एक इंच में आपका टॉयलेट बाथरूम दिया गया है दोस्तों, ठीक है। ये पीछे वाला जो रूम है दस फीट पाँच इंच इंटू बारह फीट का, और दूसरा रूम भी आप देख सकते हैं दस फीट चार इंच इंटू सात फीट सात इंच का आपको मिलता है। अटैच वॉशरूम चार बाई छः का है, क्योंकि पहले पाँच बाई चार का था, छोटा था, इसीलिए मैंने चार बाई छः का कर दिया। तीन फीट ग्यारह इंच स्पेस मिलता है पीछे जाने के लिए। और हाँ, यहाँ पे आंगन आठ फीट सात इंची जो मिलता है इंटू चौदह फीट दस इंच में ही आपका ये पूजा रूम भी आपका रहेगा। तो ये इस तरीके से पूरा प्लान आपको मिलता है। स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों। तो छोटा सा प्लान, छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा। बाकी चैनल पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए विदा लेता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।